हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल कैन लर्निंग पॉइंट में। आज के इस वीडियो में हम जो एन आई ओ एस द्वारा P D P E T bridge course चलाया जा रहा है बी एड शिक्षकों के लिए, उसके जो पेपर होना है 524, उसका भाग चार इस वीडियो में लेकर आए हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर यहाँ आए हैं। इसके पहले भाग एक, भाग दो, भाग तीन हम आपको वीडियो की सहायता से दे चुके हैं। तो देर न करते हुए चलिए चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। तो आज का क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, वर्तमान में चल रही आकलन की प्रक्रिया से बच्चे में कौन सी स्थिति आने की नगण्य संभावना होती है? ऑप्शन है तनाव, असुरक्षा, चिंता, प्रसन्नता। तो ऑप्शन यहाँ आपका सही होगा प्रसन्नता। सॉरी, ऑप्शन यहाँ आपका सही हो जाएगा डी ऑप्शन सही होगा प्रसन्नता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन को मान्यता कब दी गई? क्वेश्चन को समझिए, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन को मान्यता कब दी गई? ऑप्शन है एन सी एफ 2005 में, आर टी ई 2009 में, आ बा कोई नहीं। तो ऑप्शन आपका सही हो जाता है सी, आ आ बा, यानी कि ए और बी दोनों आंसर सही है, इसलिए सी आपका सही हो जाएगा दोनों में। अगला क्वेश्चन आपका आता है, आकलन ऐसा साधन है जो उपयोगी है। मतलब आकलन एक ऐसा साधन है जो किसमें उपयोगी है? तो ऑप्शन है बच्चे के लिए, शिक्षक के लिए, ऑप्शन सी दोनों के लिए, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका सही हो जाता है, आकलन ऐसा साधन है जो बच्चे तथा शिक्षक दोनों के लिए ही उपयोगी है। अगला क्वेश्चन है, आकलन के दौरान किस चीज का ध्यान रखना होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा ए, एक बच्चे की प्रगति की तुलना उसकी खुद की पिछली स्थिति से करनी होगी। यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक लिखना होना चाहिए था, मिसप्रिंट है। तो आकलन के दौरान किस चीज़ का ध्यान रखना होगा? आकलन के दौरान बच्चे की प्रगति की तुलना उसकी खुद की पिछली स्थिति से करनी होगी।
अगला क्वेश्चन है, प्रमुख कौशल हैं। जो प्रमुख कौशल हैं कौन-कौन से हैं? ऑप्शन देखिए, सुनना और बोलना, पढ़कर समझना, लिखना, उपयुक्त सभी। तो आपका आंसर सही हो जाएगा उपयुक्त सभी। जो सुनना, बोलना, पढ़कर समझना, लिखना, ये सभी प्रमुख कौशल हैं। इसी क्रम में अगला क्वेश्चन है, प्रवाहिता का कार्य अर्थ है, प्रवाहिता का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर आपके आंसर हैं, वाक्य का सही उच्चारण करना, शुद्ध लिखना, सहजता के साथ बोल, पढ़ और लिख कर अपने को अभिव्यक्त करना, व्याकरण के नियमों को स्पष्ट करना। तो आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सहजता के साथ बोलना, पढ़ और लिखकर अपने को अभिव्यक्त करना। मतलब प्रवाहिता का अर्थ हो जाता है कि कोई बच्चा है बोलकर या पढ़कर या लिखकर अभिव्यक्ति को व्यक्त कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन मौखिक परीक्षणों के द्वारा बच्चों में भाषाई कौशल की जांच की जा सकती है? तो ऑप्शन है अलग-अलग विषय पर बातचीत करना, प्रश्न पूछना, समूह में चर्चा आयोजित करवाना, उपयुक्त सभी। तो ये सभी क्रियाकलाप करा के बच्चों में भाषाई कौशल की जांच की जा सकती है। अतः ऑप्शन डी उपयुक्त सभी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बच्चों में मौखिक भाषी कौशल के विकास के लिए गतिविधि हो सकती है। बच्चों में मौखिक भाषीय कौशलों के विकास के लिए गतिविधि हो सकती है। ऑप्शन आपके हैं प्रश्न उत्तर सत्र, कहानी कहना, बोलकर पढ़ना, उपयुक्त सभी। तो ऑप्शन यहाँ आपका सही हो जाएगा उपयुक्त सभी। तो बच्चों में भाषी कौशल का अगर विकास करना है तो प्रश्न उत्तर सत्र से कहानी कहना या बोलकर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई बच्चा सही उच्चारण ना कर पाए या विस्मय प्रश्नबोधक हाव भाव का प्रयोग ना कर पाए तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो यहाँ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, तुरंत टोकना नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलने सुनने की क्षमता के आकलन का महत्वपूर्ण तरीका कौन सा है? ऑप्शन है बोलना, सुनना, बोलना सुनना दोनों, श्रुतलेख। तो आंसर आपका सही होगा बोलना सुनना दोनों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवलोकन कौशल किसके बिना संभव नहीं है? ऑप्शन है अर्थ क्षमता, सॉरी अर्थ सक्षमता, प्रेरणा, गतिशीलता, उद्देश्य। तो ऑप्शन आपका सही हो जाएगा ए, अवलोकन कौशल अर्थ सक्षमता के बिना संभव नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखन कौशल है। तो ऑप्शन है सरल व शुद्ध वाक्यों में अपनी बात कहना, प्रयोजन के अनुसार उपयुक्त गति से लिखना, उपयुक्त मूल शब्दों व रचना विधि का चयन करना, उपयुक्त सभी। तो आंसर आपका सही हो जाएगा उपयुक्त सभी, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बालक द्वारा सुनी हुई कहानी को फिर से सुनना और उसके किस कौशल से को व्यक्त करती है? मतलब क्वेश्चन का सार समझिए, बालक द्वारा सुनी हुई कहानी को फिर से सुनना उसके किस कौशल को व्यक्त करता है? तो ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा बी, लिखने के कौशल को। अगला क्वेश्चन है, भाषा में शुद्धता से आशय है। तो भाषा में शुद्धता से आशय है शब्दों की शुद्धता, व्याकरणीय शुद्धता, वह क्षमता जिसमें सही व्याकरण एवं शब्दावली का उपयोग करते हुए वाक्य का सही उच्चारण हो, अर्थ की शुद्धता। आंसर यहाँ हो जाएगा सी नंबर, वह क्षमता जिसमें सही व्याकरण एवं शब्दावली का उपयोग करते हुए वाक्य का सही उच्चारण हो, इसे भाषा में शुद्धता से आशय समझा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे की भाषा के बारे में सभी तरह की निपुणता के स्तर को मापने का तरीका क्या है? ऑप्शन है निबंध लेखन, कहानी लेखन, क्लोज टेस्ट, श्रुति लेखन। आंसर सही होगा आपका क्लोज टेस्ट। इसके पहले हम आपको इकाई चार तक कंप्लीट करा चुके हैं। अब इकाई पाँच देखिए। इकाई पाँच है अधिगम के प्रारंभिक स्तरों पर पर्यावरण का महत्व, प्रारंभिक स्तर पर पर्यावरण विज्ञान का उद्देश्य एवं क्षेत्र। तो अब इस यूनिट के बहुविकल्पी प्रश्न हम लोग समझेंगे, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ और चलिए शुरू करते हैं आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर।
तो क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु विज्ञान, सामाजिक विज्ञान तथा पर्यावरण विज्ञान से निकाली जाती है, इसलिए यह विषय क्षेत्र है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सही हो जाएगा संयुक्त। आप चारों आंसर, चारों ऑप्शन के आंसर देखकर फिर सही आंसर का चुनाव कर सकते हैं। वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो इसलिए थोड़ा सीधे जो सही आंसर है उसको हम बताते चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण शिक्षा का उद्देश्य बच्चे का विकास है। ऑप्शन यहाँ डी सही हो जाएगा, चतुर्मुखी विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीएफ 2005 में पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य माना गया है। तो यहाँ भी ऑप्शन सही हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण शिक्षण अधिगम का उद्देश्य है। ऑप्शन देखिए, बच्चे को उसके वास्तविक संसार से परिचित कराना, पर्यावरण से संबंधित विषयों को समझने में उसकी सहायता करना, सकारात्मक क्रियाओं को बढ़ावा देना, उपरोक्त सभी। तो ये सभी आंसर सही है, ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण घटकों का योग है। प्राकृतिक, सांस्कृतिक, मानव निर्मित, उपरोक्त सभी। तो आंसर सही हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन नियम के अनुसार संचालित किया जाता है। ऑप्शन है पर्यावरण के बारे में सीखना, पर्यावरण के माध्यम से सीखना, पर्यावरण के लिए सीखना, उपरोक्त सभी। आंसर यहाँ पर डी सही होगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, किसका कथन है कि पृथ्वी के पास इंसान की आवश्यकता ही हर वस्तु है परंतु लालच पूरा करने की नहीं? तो ये कथन है महात्मा गांधी जी का, ऑप्शन ए। किस धर्म में सदैव पृथ्वी के साथ सद्भावपूर्ण संबंध बनाकर रखने पर जोर दिया गया है? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। हिंदू धर्म में, इस्लाम, सिख, ये सभी धर्मों में पृथ्वी के साथ सद्भावपूर्ण संबंध बनाकर रखने पर जोर दिया गया है।
तो और भी वीडियो देखने के लिए ब्रिज कोर्स से संबंधित हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल की वीडियो लिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं ब्रिज कोर्स संबंधित जो फाइल हैं उनको कंप्लीट कराया गया है और जो एग्ज़ाम होना है 19 मार्च से उसकी स्कीम के बारे में भी बताया गया है और जो पे एग्ज़ाम होने हैं उन चारों पेपर का यहाँ पे विस्तृत स्टडी मटेरियल भी आपको प्रदान किया जा रहा है। तो बने रहिए हमारे साथ और अपने मित्रों को शेयर करें वीडियो जो ब्रिज कोर्स कर रहे हैं। और इसका नया सेशन 2019 मार्च के बाद आने वाला है, जिन्होंने बीएड वाले भाई बहनों ने नहीं करना, नहीं किया है, वो अभी कर सकते हैं मार्च के बाद से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हम प्रकृति के महान उपहारों का नमन करते हैं। सभी वृद्ध एवं युवा पूरी शक्ति के साथ कहते हैं कि हमें ईश्वरीय शक्तियों का वरदान मिला है, हमें इनमें से किसी को भी अनदेखा नहीं करना। यह कथन सत्य है। ऋग्वेद का है, यजुर्वेद का है, उपनिषद का, पुराण का। तो आंसर आपका सही होगा ऋग्वेद का है। किसका है ये? ऋग्वेद का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय दर्शन में हमेशा इस मूल्य को ऊंचा रखा गया है कि पृथ्वी पर जो भी है एक परिवार से संबंध रखता है, इस मूल्य को कहते हैं। तो आंसर आपका सी सही हो जाएगा। इस मूल को क्या कहेंगे? वसुधैव कुटुंबकम। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपका, प्रकृति के सौंदर्य की प्रशंसा एक मूल है। ऑप्शन सही हो जाएगा ए, सौंदर्य परक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह पृथ्वी केवल एक पीढ़ी की ही नहीं है बल्कि भविष्य में आने वाली पीढ़ियों को, पीढ़ियों की भी है। यह समझ एक मूल है। ऑप्शन यहाँ बी हो जाएगा आपका सही, नैतिक। अगला क्वेश्चन है, यह किसने कहा है कि प्रकृति से अलग शिक्षा बालकों के लिए बहुत हानिकारक होगी? तो ये कहा है आपका रविंद्रनाथ टैगोर जी ने, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण के पक्ष में, पर्यावरण के पक्ष में होते हैं। ऑप्शन है प्राकृतिक, मानव निर्मित, सामाजिक, सांस्कृतिक, उपरोक्त सभी। आंसर आपका सही हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी सूत्र के रचनाकार थे। पृथ्वी सूत्र के रचनाकार रचनाकार थे। ऑप्शन आपका सी सही होगा, ऋषि अर्थवन। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण में शामिल है। ऑप्शन है भौतिक एवं भौगोलिक परिस्थितियां, जैविक परिस्थितियां, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं आर्थिक एवं राजनैतिक तंत्र। उपरोक्त सभी। यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में इसका भाग पाँच लेकर, उसमें आपकी इकाई छः के बारे में बताया जाएगा। वो इकाई का नाम है पर्यावरण विज्ञान में शिक्षण अधिगम। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। जब के लिए, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।